हेलो दोस्तो हमारी यूट्यूब चनल टेक्निकल ग्रिकल में आपका स्वागत है आज का इस वीडियो में हम जानेंगे कैसे आप अपने यूट्यूब के जो आटोमेटिकली कॉलिटी अपडेट कर लेता है आपको क्या करना है तो सबसे पहले क्या करना है जैसा कि आप यहां पर स्क्रीन पर देख सकते हैं सबसे पहले आपको यूट्यूब ओपन करते ही आपको क्या करना है राइट साइड में ऊपर की और जैसे कि आप देख सकते हैं एक गोल सरकल लिख रहा होगा उस पर आपको क्लिक कर देना है उस पर क्लिक करने के बाद आपको जस्ट सेटिंग्स पर क्लिक कर देना है Settings पर क्लिक करने के बाद आपको एक options मिल जाता है Video Quality Preference Video Quality Preference पर आपको click कर देना है इसके बाद आपको यहाँ दो options मिलते है एक होता है आपके GSM SIM के लिए और एक होता है वाइफाई के लिए पहला होता है GSM के लिए जो पहला option आपको मिलता है उसमें आपको तीन option मिलते है friends आप किस पर data set करना चाहते हैं एक medium quality, low quality और एक high quality तो हमें क्या करना है data saver पर click कर देना है दूसरा option होता है wifi के लिए अगर आप किसी का wifi यूज़ करते हैं और उस पर भी आप low quality के video देखना चाहते हैं तो उस पर भी आपको data saver पर click कर देना है और just इतना setting करने के बाद आपको back आ जाना है और app close करके फिर से start कर देना है आपकी setting complete हो जाएगी और आप जो भी video play करेंगे वो maximum 144 पर automatically set हो जाएगे और video play होगे तो hope video आपको अच्छा लगा अगर अच्छा लगा तो please हमारे चैनल को subscribe कर लिजे और bell icon दबाद दीजे ताक के आप तक हमारी latest video कहुँचे सबसे बाहिए